हेलो स्टुएंट्स, आज हम कक्षा बार भी कि पाठ्ठी पुस्तक मकरंद का पाठ मन की एक आग्रता पढ़ने जा रहे हैं, जिस का लेखन कारे किया है, पंडित बालकर्षन भारद्वाज दौरा लेखन कारे किया गया है ये एक विचारों को आपके सामने निभंद के रूप में प्रस्तुत किया गया है कि मन की एक आग्रता क्या होती है और हमारे वरतमान समय में हमें उसके लिए किन-किन समस्याओं से जूजना पढ़ता है तो मन के एक आग्रता को जो समस्या है वो लेखा कहते हैं कि वो हमेशा से बनी हुई है और आज जो प्रोध्योगिकी का यूख है हमारा उसमें प्रोध्योगिकी जो उन्नती की समभावना है वो बहुत जादा है लेकिन जब छात्र अध्यन करने बेट जाते हैं जब सारे विचार आते हैं वो सोचते हैं कि हम ये करें हम वो पद को पाप्त करेंगे लेकिन सब के लिए मन में एकाग्रता होना जरूरी है अच्छे नंबर से प्राप्त होने के लिए भी एकाग्रता होना जरूरी है लेकिन जब हम पढ़ने बेटते हैं तो क्रिकेट, सिनेमा, मित्रमंडली, मोजमस्ती अनेक प्रकार के विचार हमारे मन को भटकाने के लिए आ जाते हैं इन सब में जो विशलन बुद्धी की एकागरता को भंग करता है ये जो बहारी चीजें हमारे मन की एकागरता को भंग कर देती है वो घबड़ा कर सोचता है परिच्छाकी तो फिद्कमी आ जागए एक्जाम की डेट हमारे पास में आ गई है मन घब़ाने लगता है मैं क्या पढ़ए जो पेशली के से पढ़ए मन को परेशान करने लगते हैं और मन और विद्धी दोनों क्या होते हैं चंचल हो जाते हैं अगो सोचता है कि परिच्छा में अनुत्रन हो गया तो सब कुछ नस्ठ हो जाएगा मतलब अगर परिच्छा में फेल हो गया तो हमारा पुरा जीवन बरबाद हो जाएगा सब कुझदष्ट हो जाएगा और जो मान सम्मान और ये सब खत्म हो जाएगा और अमारी जीवन पुरा बोज बन के रह जाएगा बार-बार वो निराशाओं से भिर जाता है और अपने मन की नियनत्र न को खो दे तक है और चंताओन में डूम चाता है अरनी इतना चंचल है और उसकी चंचता को रोकना उतना ही मुश्किल है जिस प्रकार से वायो को रोक लेना ऐसे चात्र की दो समस्या होती, पहला उसका मन भोग और इश्वर पाने के लिए उसको बार-बार अपनी और खेशता है दूसरा पढ़ने के लिए उसकी बुद्धी को प्रेडित करता है कि तुम्हें पढ़ना है बाहर की चकाचोर की दुनिया की तरफ नहीं जाना है और अपने मन में उन विचारों को रखो और अपने मन को स्थिर करो बाहर की सब परिस्थितियों से खुद को बचा लेना चाहिए आपको और आंतरीक मन को अपना नियंतर में कर लेना चाहिए और ऐसे इस्थिति में मन को सयम में कर लेना चाहिए, यम यम आसन प्राणायम ये सब कुछ चीज़े जो होती हैं, हमारे मन को एकागर करती ही, योगासन करना, ध्यान लगाना, प्राणायाम करना, ये मन की बुद्धी को एकागर करने के कुछ उपा हैं, पर इस सब मन में इस्थित प्रग्य वह है, मतलब कि इस्थिर बुद्धी जो विचलित नहीं होती है, जिसके बुद्धी अस्थिर चंचल है, विचलित नहीं होती है, वही इस्थित प्रग्य इंद्रिय मन से सयमित बुद्धी का नाम होता है, मतलब जिसके बुद्धी चंचल नहीं है, मन करते हैं वो कि हमारे नियां उसके भोग शुक लेती हैं मन नियों से दूर इसकता है जैने वाली कामना है कामना मतलब उच्छाएं खत्म हो जाएंगे पर कामना का अभावत अभी संभाव है जब व्यक्ति वस्त्मों के बिना संतुष्ट रहां सीखेगा वहीं तो बोद धर्म का भी ज्यान है चाहे जेन धर्म का ज्यान हो जाहे गीता के उपदेश हो सभी में यही किया है कि व्यक् करती है और समझ से यह है कि इंद्रियों के विशय में बल पूर्वक्तियों के द्वारत दूर भी कर ले तो भी विशय का चिंता नहीं चूड़ता है क्योंकि आप आखों को बंद कर लो नीन ना आने पर ना सो आप किसी चीज को ना करो लेकिन यह जबर जस्ति आप इंद् के कारण लेकिन जो मन और बुद्धी के विचार है वो हमसे रुख पाते नहीं है जैसे ग्रिश्मेरी तुमें ताफ से प्रत्थी पर वदस्पतियां सूख जाती है वर्षा में जल पाक फिर पल्लवित हो जाती है इसी प्रकासे विश्यों के बल पुरुक हटाए गए प्रणायाम करना चाहिए खुद से इच्छा से अपनी इंद्रियों को वश्मे करना चाहिए मन दो प्रकार से उत्तेजित होता है मतलब कि परेशान होता है बहार के विश्यों और वितर की वास्तनाओं में इस्पृति में जो अंतर आ जाता है अतर जब वास्तना और विश उसको पुरी तरह से मना नहीं कर पाते हैं और इस प्रकार से परम द्रश्टवा निवर्थतेव का अर्थ होता है कि मन को किसी पर अर्थात परम उच्छ लक्ष पर लगाना होगा जैसे कि सेवा के कारे करना है लोक संग्रव में राष्ट भक्ती में दीन दरिद्रों की सेवा करना ऐसे कामों में लगाने पर हमारा मन शान्त होता है और हम अपने उपर के उपर अंद्रियों पर सायम भी पा सकते हैं और हमारे विश्व में आ सकती खतम होती है विश्व में आ सकती का मतलब कि आपको ठंड लगे तो गर्माहड चाहिए गर्मी लगे तो ठंड़क चाह गीता में परम का अर्थ परमात्मा कहा है, यहीं उन्होंने परिभाशित करते हुए गीता क्या बोलती है, कि सब विश्व इस्वर है, पुरी दुनिया क्या है, इस्वर है, और वासुदेव सर्वम है, वला वासुदेव भगवा श्री करश्न सभी और है, और मुझ इस्वर क में सेवा भावना करते हुए, पुरे विश्व की सेवा करना चाहिए, सारे रिक रोकों से पिडित लोगों की सेवा करना चाहिए, कुछ दूसरे लोगों को मदद करना चाहिए, जिससे कि हम इश्वर की मदद करें, इश्वर की सेवा हम कर सके, यह सत्त है कि जीवन के लिए इंद्रियों का विशय सेवन आवश्य के पर गीता ने बताया है कि इंद्रियों का विशय लेकर आसकती और द्वेश से किया गया नहीं होना चाहिए इंद्रियों के विशय भोग को सदे नियंतरित रखना चाहिए इंद्रिया है इसने आँख देखने के लिए है नाख सूंगने के लिए है काल सुनने के लिए है लेकिन को नियंतर में रखना चाहिए यह सी चीज़े ना सुने जो आसकती करें आपको आपके आपको से बुरी चीज़े ना देखें आप उनको सयमित रखें आपको जितना प्रोक ही नहीं है, आपका कंट्रोल ही नहीं है, तो कि जैसे चोरी है, या समाज बुरी आ देते हैं, वो क्यों आती हैं, जितना आपके पास उससे आप संतुस्टरी होते हैं, आपकी इच्छा और ज्यादा और ज्यादा की होती है, इसकी वाज़े से हम समाज में अनेतिक और बुरे कर्मों को करने के लिए प्रेरित होते हैं और इसी को तो कामना कहते हैं और लोगों को अपनी कामना को त्यागना चाहिए इंद्रियों को वश्च में करना चाहिए और इंद्रियों को अपने वश्च में रहने पर उन पर अंकुष रहने से विश्यों में इंद्रियों को करने से बचती हैं इससे हम समाज में बुरे करम बचने करने से बचते हैं इस प्रकार से इस पार्थ के दोरा ले करना है में अपने इंड्रियों को वश्मे करना और आप विध्यारती होने के साथ आपके लिए बहुत अपयोगी है कि अपने इंड्रियों को वश्मे करते और पूरी एकागता के साथ अपने विध्या को अध्यन करना है और अपना पढ़ाई में मन लगाना है धन्यवाद